आओ मिया, रमजान का चान देशेंगे हाँ बेटा, चल अम्मी बूद्योखो चान बेटा, अल्ला से दुआ करो रमजान का चान देखकर हम जो भी दुआ मांगते हैं न, वो कुबूल होती है मेरे प्यारे शोहर, आपको भी रमजान का चान मुबारक और हाँ, इससे दस दिन पहले ही आ जाएगा जी, ठीक है अम्मी, कल मुझे सेरीमोटा देना, मैं भी रोजा रखूंगा नहीं शेजादे, अभी आप साथ साल के हो, जब बड़े हो जो, तब रखना रोजी नहीं अम्मी, मैंने सुना है, जो रोजा रखते हैं, वो जणनत में जाते हैं, इसलिए कल मैं भी रोजा रखूंगा चल अच्छा, बच्चा आए अम्मी, सेरी लिकल गई तुमनों मुझे उठाया नहीं बेटा अभी तुम छोटे हो, आव सो जाओ अम्मी, स्लोव अलेकुम, मैं नमास पढ़के आ गया वालेकुम, स्लाम मेरी शजादे, नमास पढ़ ली अल्ला तुमें नमास कहीं बहुत सारा सवाब देगा दो पहर हो गई है मेरे बेटे, तुने सुभा से कुछ नहीं खाया ये लो, खाना खा ले नहीं अम्मी, तुम्हें पता नहीं है, मेरा रोजा है अगर मैंने कुछ खा लिया तो मेरा रोजा तूड़ आगा मेरे लखते जिगर, बच्ची एक दाड़ का रोजा रखते हैं, तुभी एक दाड़ का रोजा रखलो, लो, खाना खालो नहीं अम्मी, मैं भी तुम्हें तरह रोजा रखूंगा, एक दाड़ का नहीं रखूंगा कुछ भी हो अम्मी रोजा नी तोड़ूँगा मैं जान दे दूँगा मगर अल्ला की इबादत से मूल नी मोड़ूँगा मैं चल ठीक है बेटा अराम कर अल्ला मेरे बेटे को रोजा मुकम्मल करने की हिम्मत दे उठकर नमाज पढ़ ले मैं इफ्तार का अंतिजाम कर रही हूँ अम्मी शेजादे उठ जा बेटा उठाने जा रहा है मेरे बेटे क्या हो गया अम्मी रुख मैं पानी लेकर आती हूँ ले पानी पी ले उठ जा अम्मी अभी अजान नहीं हुई है अभी ने प्यूंगा पानी मेरे बेटे तेरी अम बहुत तमें सराब हो रहे है पी ले पानी तोड़ दे रोजा अम्मी बेटा बेटा क्या हो गया उठ बेटा उठ अजान हो रही है उठ मेरे बेटे उठ या ला अजान हो गई है पुछ खाने को दे दे मैं रोजदार हूँ ये लू बाबा क्यों परेशान है बेटी बाबा मेने साथ साल के बेटे ने रोज़ा रखा बरदाश ना कर सका और मर गया हक अल्ला अल्ला तरी अबादत का ये जिला तो नहीं हो सकता इस मासूम बच्चे के रोज़ा रखने का ये तो अफ़ा तो नहीं हो सकता इस मासूम बच्चे ने तेरे लिए रोज़ा रखा अब तू इसे इफ़तार करा मेरे अल्ला इसे इफ़तार करा इसे इफ़्टार करा मेरे अल्लाः इसे इफ़्टार करा मेरे अल्लाः इफ़्टार करा इफ़्टार करा इसे इफ़्टार करा मेरे अल्लाः अम्मी पेटा ले ये वाक्या एक हाकिकत है रमजान में मुर्दे भी जिन्दा हो जाते हैं ये रमजान की बरकत है